nagpur में शीतकालीन सत्र को लेकर एक ही पार्टी के दो नेताओं के विचार आपस में टकरा गए, जहां एक और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता विधायक विकास ठाकरे ने शीतकालीन सत्र का विरोध किया, तो वहीं पार्टी के शहर अध्यक्ष अनिल अहिरकर ने विकास ठाकरे के इस मत का विरोध करते हुए कहा कि शहर में शीतकालीन सत्र होना ही चाहिए।
अनिल अहिरकर का कहना है कि विदर्भ में कई मुद्दे लंबित हैं, मुख्यतः किसान और रोजगार के मुद्दे, छात्रों की ऑनलाइन शिक्षा के साथ साथ स्वास्थ्य के मुद्दे। कोविड काल के कारण मुंबई में सरकार को अपने मुद्दे बताने में आम जनता को कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा nagpur और विदर्भ में कोविड की बढ़ती घटनाओं और मौत की खतरनाक संख्या, मेयो अस्पताल में अक्षम्य अराजकता, शहर के अस्पताल में बेड की अपर्याप्त लूट और अपर्याप्त प्रावधान, कोविड प्रणाली में भाजपा के नेतृत्व वाले निगम की विफलता, जिसकी चर्चा शीतकालीन सत्र में होना जरूरी है। उनका कहना है कि यदि nagpur में शीतकालीन सत्र आयोजित होता है तो इस मौके पर पूरी सरकार nagpur आएगी। साथ ही आरोग्य से संबंधित मुद्दे को ध्यान में रखते हुए उन्होंने यह भी मांग की है कि मेयो अस्पताल की कायरता संबंधी जांच के लिए एक समिति का गठन करना चाहिए।